पुरह नदी में गिरा दिया रागीर ने नदी से शिवकांत को बाहर निकाला शिवकांत शर्मा ने बताया कि नितेश को हमने डाटा और घर चले आई तो फिर बाद ही आरोपी नितेश अपनी पिता चोटे लालवा मा को लेकर लाटी डंडे साथ घर में गुस्ते वे गाली गिलोज करते वे मार्टीट करने लगा जिसमें शिवकांत का बेटा मोहित खायल हो गया उसकी एकसर में चोटे आई है नहीं बीच बचाव करने आए खरकपुरा सरया निवासी राजेश यादो पर आरोपी नितेश की मा ने इट से हमला कर दिया जिससे राजेश यादो मौके पर घायल होकर बेहोश हो गया लोगों ने राजेश के परिजनों को सोचना दी परिजनों ने राजेश यादववा शिपकांत शर्मा मोहित कुमार के साथ थाना उस्राहार पहुचे जहां से थाना द्यक्ष गंगदास गौतम ने उपचार के लिए CHC सरसाई नावर भेजा जहां डॉक्टरों ने दोनु गायलों को जिलात पताल रेफर कर दिया खाना द्यक्ष गंगदास गौतम ने बताया कि तहरीर नहीं मिली है तहरीर मिलते ही मुकदमा दर्ज कराया जाएगा वह आरोपियों को पकड़ कर कारवाई की जाएगी उसराहार से गौरफ शाके की रिपोर्ट जो भी गठना हुई कैसे हुई है क्या मामला था किसको लेकर की गठना आपके लड़ाई लड़ाई उसके घरवाली ने पिता जी के तमाचों दो जो मेरे भाई हैं भीश बचाएं लगए आपके आपके बाई का नाम क्या है क्लू यादा कलू यादा कैसे लगी और किसे प्रयार किया गया उनके घरवाली ने टमादे भीच बिचा बीच बिचाओ कर रहे हैं तो हम आते नहीं घर पर और इसके अलावा और किसी के चोट आई है और बिच्वे आपके भी चोट आई आई आपकी चोट आपका नाम क्या है जनों ने आपके उपर बार किया उनका नाम क्या क्या है उनके पिता जी का नाम है छोटे बुझ्जी उनके लड़के का नाम क्या है नीते सनौप चोटे बुझ्जी और कौन था और उनकी घरवाली थी अच्छा मतलब आपके उपर इन लोगों ने प्रहार किया और कैसी उनके कितनी कि किसी के चोट नहीं आई है आपके ऊपर सबसे जादा चोट आई है अच्छा तो जिसके यह किस जगही गटना है कौन सा गाउं आपका है नंगला विजयी नंगला विजयी का ठीक ऐसे ही खबर ते जोड़े रहने के लिए आप देखते रहें एक तेजस टोड़ी फोन्योज